नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाले हूँ अक्रोट खाने के पाइदों के बारे में फ्रेंस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चेनल को सस्क्राइब प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें अब अठते हैं वीडियो की तरब जब बात ड्रायप प्रूट की आती है तो अखरोट को बिट मिंस का राजा कहा जाता अक्रोट खाने में जितना टेस्टी होता है उतना ही सहत के लिए फाइदे बंद भी है लेकिन अक्रोट को कच्छा खाने की बज़े अगर भीगो कर खाया जाए तो इसके फाइदे कहीं गुना बढ़ जाते हैं इसके लिए रात में दो अक्रोट को भीगो कर रख दे और निजात दिलाने में आपकी काफी ज़्यादा साहिता करता है इसलिए हो सके तो आपको डेली दो भीगे हुए अक्रोट का सेवन जरूर करना चाहिए यहाँ आपके शरीर में कहीं प्रकार की भीमारियों को खतम करने में आपकी काफी ज़्यादा साहिता करता है अब फ्रेंस में आपको बताती हूँ कि आखिर भीगे हुए अक्रोट खाने की क्या-क्या फायदे होते हैं पहला पाइदा है डाइबडीज में मदद करता है ब्लट शुगर और डाइबडीज से बचना चाते हैं तो भीगे हुए अक्रोट का सेवन आपके लिए फायदे मंद हो सकता है बहुत से स्टेडीज में यह बात सामने आईएं कि जो लोग रोजना 2-3 चमच अक्रोट का सेवन करते हैं उनमें टाइब 2 डाइबडीज होने का खत्रा कम हो जाता है अक्रोट ब्लट शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है जिससे डाइबडीज होने का खत्रा कम हो जाता है इसलिए जिस किसी को भी डाइपटीज का खत्रा है उसे रोजना ही अक्रोट का सेवन चरूर करना चाहिए अब बात करते हैं फ्रेंस अगले फाइदे की जो की है कब्स को दूर करने में आपकी काफे ज़्यादा मदद करता है अक्रोट फाइबर से भरपूर होता है जो आपकी पाचन प्रनाली को दुरूस्त रखता है पेट सही रखने और कब्स से बचने के लिए फाइबर युक्त चीरे खाने ज़रूरी है ऐसे में अगर आप रोजना अक्रोट का सेवन करते हैं तो आपका पेट भी सही रहेगा और कब्स भी नहीं होगा भीके हुए अक्रोट को बचाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान होता है अब बात करते हैं फ्रेंस अगले फाइदे की जो की है हड्डियों को मजबूत करने में आपकी काफी ज़्यादा साहिता करता है अक्रोट में ऐसे कहीं घटक और गुन पाये जाते हैं जो आपकी हड्डियों और दातों को मजबूत बनाते हैं अक्रोट में Alpha Lenorelic Acid पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत करने में मदद करता है इसके अलावा अक्रोट में मुझूत Omega 3 Fatty Acid सुजन को भी दूर करता है अब बात करते हैं अगले फाइदे की जो की है दिल के लिए अगर आप अपने दिल को स्वस्त रखना चाते हैं तो आपको अक्रोट का 7 जरूर करना चाहिए अक्रोट आपके हाट को हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है इसमें प्रजूर मात्रों में Omega 3 Fatty Acid होता है जो आपके हाट के लिए फाइदे मन्द है कहीं स्टेडिस में यह बात भी साबित हो चुकी है कि जिन लोगों को हाई बलड फेसर की समस्या होती है उनके लिए भी अक्रोट लापकारी होता है आपको बता दें कि Omega 3 Fatty Acid शरीर से बेट कोलेस्टरोल को कम करके गुट कोलेस्टरोल का निर्मान में मदद करता है जो हाट के लिए बहुत ज़्यदा फाइदे मन्द होता है अप्रिंस बात करते हैं अगले फाइदे की जोकी है केंसर को कम करने में मदद करता है अप्रिंस बात करते हैं अगले फाइदे की जोकी है गर्ववस्ता में अकरोट खाने के फाइदे गर्ववस्ता में अकरोट खाना फाइदे मंद होता है अकरोट में बायर जाने वाला omega 3 fatty acid घर में बल रहे बच्चे के दिमाग का विकास में मदद कता है हलागी pregnancy के दोरान अपने मन से किसी चीज का सेवन करने की बज़ाए डोक्टर की सला पर ही सही मात्रा में अक्रोट का सेवन करें तो यह मा और होने वाले बच्चे दोनों के लिए ही फायदे मंद होता है अगला फायदा है इम्यूनिटी बढ़ाने में आपकी काफी ज़्यादा साहता करता है जो आपकी रोक प्रती रोदक शम्ता यानि की इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है और आपको कहीं बिमारियों से बचाने में मदद करता है इसलिए खुद को बिमारियों से बचाएं और हमेशा हेल्दी और फिट रहने के लिए रोजना अपने डाइट में बीगे होई अक्रोट का सेवन जरूर करें अगला फाइदा है वजन कम करने में अक्रोट वजन कम करने में हम भूमी का निवाता है ये बोडी के मेटापोलिजम को बढ़ाता है और आपकी बोडी से एक्स्ट्रा फेट कम करने में हेल्प करता है इसमें बरबूर मात्रा में प्रोटीन वो केलरी होती है जो वजन को नियंतिन रखने में मदद करती है शोद में यह बात थावित हो चुकी है कि अक्रोट का सेवन ना सिर्फ वजन कम करता है बलकि उसे कंट्रोल में रखने में भी मदद करता है तो देखा फ्रेंस आपने यही थी बीगे होए अक्रोट खाने के फाइदे अभीत करती हूँ आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करे और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल भी न भूले thank you friends, मिलते हैं अब अखले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई